टीसन सीनियर सेकेंडरी स्कूल लोहागल अचमेर करौनर काल में अब पाएं अन्युल फीस पर 6,000 रुपे की चूट टूतल फीस 18,000 रुपे टूतल से एलेवन साइंस कॉममर्स आज नो अड्मिशन फी, नो लाब फी, प्री अक्टिविटी जी आप सबी को पता है कि आज इदुल उज़ा का मुका है और इदुल उज़ा के मुके पर ये हज का महीना कहलाता है सबी तमाम जितने भी मिस्लामिक लोग हैं उस सब लोग इस हज के दिन सब लोग बकरईद के दिन हज के दिन मक्का मदीना जाते हैं महाँ पे हच करते हैं लेकिन इस बार COVID-19 को चलते हुए महाँ भी हच बन करा गया है और महाँ पे भी मही की शेक लोग एक हजार लोगों ने सोशल डिस्टेंसिंग की पालना करते हुए हच को अज्यान दिया है उसी तरह से हिंदल वली सरकार अजमेर शरीव दरगा जो है फाज़ा मुईनुदीन हसन चिस्टी संजरी सुमा अजमेरी रहमतुल्ला अलाई की बारगा है और यहां भी हर साल की तरह इस साल भी जब बकरईद का दिन आता है जैसा कि आज है और आज के दिन जन्नेती शरीव में खुला जाता है और जितने भी जाहरीन हजरात हैं जो लोग हच पर नहीं जा पाते हैं वो लोग यहां गरीब नमाज के बारगाह में आते हैं अपनी दौाएं करते हैं और जन्नेती दरवाजे से गुजर के साथ तवाफ काट के अपना एक हच का शर्फ आसिल कर जाते हैं तो फिलाल अभी COVID-19 के चलते तमाम भार के जाहरीनों का दरवार में आना बना हैं और केंदर सरकार के भी निर्देश हैं इसी वज़े को देखते हुए दरवाज शरीम में आज जन्नेती दरवाजा खुला गया तमाम रसुमात को अंजाम दिया गया और पासदार मुलक में इस COVID-19 महामारी के खत्मे के लिए दुआ की गई है और तमाम हम लोग आप सभी पाज़ा गरीब नावाज की बारगाह के जिते भी चाने वाले हैं उन सब को इस दिल दुआ की तहे दिल से मुबारक बात पेश करते हैं मेरा नाम सेयस जिशान अली चिश्टी गद करके लग कर समय के थार सकते हैं में और तम लोग कार प्के बार घग अली कि पहा है और थैजिए रह और रहें? झाल शड़र्बाद झाल कर दो